जय श्री सीताराम। आज भारत के पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर भारत के जो दो प्रमुख ऐसे विचारकों को के विचार जीवन पहलुओं को प्रस्तुत किया जाएगा और उनके कुछ ऐसे अनछुए पहलुओं को देखा जाएगा जो अभी तक अज्ञात हैं। ये दो प्रमुख विचारक हैं जे कृष्णमूर्ति और ओशो। आइए शुरू करते हैं। आज़ाद आधुनिक भारतवर्ष में दो सबसे ज़्यादा चमकते हुए सितारे जो मुझे दिखाई देते हैं, वे साउथ इंडिया से जे कृष्णमूर्ति और नॉर्थ इंडिया के ओशो अर्थात रजनीश जी हैं। इन दोनों के कार्य, विचार और दर्शन ने आधुनिक पश्चिमी सभ्यता में जो छाप छोड़ी वो अतुलनीय है। लेकिन आधुनिक भारत का ये दुर्भाग्य है ही है कि इन्हें किसी भी विश्वविद्यालय के दर्शन शास्त्र विषय या कोई अन्य विषय अन्य विषय में कोई स्थान प्राप्त नहीं हुआ। असल में कृष्णमूर्ति और ओशो दोनों ही प्राचीन सनातन भारतीय दर्शन को आधुनिक परिप्रेक्ष्य में देख रहे थे और उसे समझा रहे थे और अपने जीवन काल के शुरुआती वर्षों में ही अपने देश से अर्थात भारत से ज़्यादा ये विदेशों में पॉपुलर थे। वैसे भी भारतवर्ष का यह इतिहास भी रहा है कि यहाँ पर किसी मौलिक विचारक को उसके जीते जी वो स्थान नहीं मिलता जो सम्मान उसके मरने के बाद प्राप्त होता है। खैर, जे कृष्णमूर्ति ने जहाँ पूरे यूरोप के न सिर्फ विचारकों, दार्शनिकों बल्कि वैज्ञानिकों पर भी तथा ओशो ने अमेरिका के आम लोगों के बीच जो प्रसिद्धि हासिल की वो अतुलनीय है और जो स्थान इन्होंने प्राप्त किया वो आधुनिक इतिहास में शायद ही किसी ने प्राप्त किया हो। जहाँ एक ओर जे कृष्णमूर्ति के विचार यूरोप के एलिट वर्ग में न सिर्फ अपना स्थान बना रहे थे बल्कि सनातन भारतीय चिंतन का लोहा भी मनवा रहे थे, वहीं दूसरी दूसरी ओर ओशो अपने क्रांतिकारी विचारों से अमेरिका जैसे उजड्ड देश में उन लोगों के बीच अपनी ऐसी पहचान बनाए कि वहाँ की तत्कालीन सरकार भी सख्ते में आ गई थी। फिर वहाँ की सरकार ने उनके जैसे महान विचारक के साथ जो किया वो जग जाहिर है ही। अब आते हैं शुरुआत से। सबसे पहले साउथ इंडिया के महान विचारक जे कृष्णमूर्ति। जे कृष्णमूर्ति को दक्षिण भारत के एक छोटे से गांव से लाकर विदेशों में पढ़ाने वाली महिला थियोसॉफिकल सोसाइटी की एनी बेसेंट जी थी। एनी बेसेंट भारत आने वाले उन कुछ मुट्ठी भर अंग्रेजों में थी जो इस देश के दर्शन, धर्म से प्रभावित होकर आई थी। आप लोग यह बात जानते ही होंगे कि ब्रिटेन से आने वाले ज़्यादातर ब्रिटिश लुटेरे वाली मानसिकता के थे।
या वहाँ के महल से ऐसे लोगों को ही भेजा जाता था जो यहाँ आकर शासन करने के साथ साथ यहाँ के इतिहास, दर्शन आदि से छेड़छाड़ कर कर यहाँ पर द्वेष, हिंसा का वमन कर सके, उसका बीजारोपण कर सके, जो उन्होंने बाखूबी किया भी। अन्य अंग्रेजों की तरह एनी बेसेंट भारत नहीं आई थी। एनी बेसेंट भारत आई थी थियोसॉफिकल सोसाइटी के कार्य के लिए। हालाँकि वे एक सोशलिस्ट थीं, एक सोशलिस्ट महिला थीं, परंतु फिर भी उनके अंदर तत्व चिंतन एवं एक रहस्यदर्शी की जो प्रकृति होती है उसकी प्रकृति उनके अंदर निहित थी। यह भी ध्यान देने वाली बात है कि थियोसॉफिकल सोसाइटी भी अपने आप में एक रहस्यदर्शी संस्था रही थी और इसका संबंध फ्रीमेसनरी जैसी संस्थाओं से था। अब आप सोच समझ सकते हैं कि एनी बेसेंट का भारत आने के पीछे कोई मामूली कारण नहीं रहे होंगे। खैर, जैसा हम जानते हैं, जीवन में कई बार ठीक वैसा ही घटित नहीं होता जैसा हम चाहते हैं, और यही मैडम एनी बेसेंट के साथ भी हुआ। यहाँ के जिन रहस्यों की पड़ताल करने वो आई थी, उन्हें वहीं बंगाल में स्वामी रामकृष्ण परमहंस के रूप में तुरंत ही वे चीज़ें प्राप्त हुईं। स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी के विचारों का इनके ऊपर इतना गहरा असर पड़ा कि एनी बेसेंट ने अपनी संस्था से ही एक तरह का विद्रोह कर दिया था। यूरोप जाकर वापस आगे बताता हूँ। फलस्वरूप थियोसॉफिकल सोसाइटी में अपने प्रभाव और स्वामी रामकृष्ण परमहंस के आशीर्वाद से थियोसॉफिकल सोसाइटी को उन्होंने दो भागों में तोड़ दिया था। एक उन्होंने भारत में भी थियोसॉफिकल सोसाइटी बनाए थे। इनका भारत के लिए हृदय परिवर्तन हुआ था स्वामी जी के मिलने के बाद, और अब इन्हें अपने जीवन के लिए एक बेहतर और स्पष्ट रास्ता भी दिखाई देने लगा था। वो रास्ता था भारत को अध्यात्म के रास्ते पर ले जाकर उसकी स्वतंत्रता का। आप समझ सकते हैं कि यदि एक सच्चा संत चाहे तो वो क्या नहीं कर सकता है। जाहिर सी बात है, एनी बेसेंट का यह हृदय परिवर्तन रामकृष्ण परमहंस जी की प्रेरणा से ही हुआ था। इस प्रकार हम देखते हैं कि भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में सनातन हिंदू धर्म के साधु संतों के अपरोक्ष और परोक्ष योगदान भी प्रायः नगण्य ही माना जाता रहा है और एक तरह से इनको इतिहास की मुख्य धारा से दूर रखा जाता रहा है। ये बात भी आधुनिक भारतीय इतिहास के लिए इतनी महत्वपूर्ण है कि जिस पर सनातन धर्म और संस्कृति की आगे आने वाले सुनहरे भविष्य की नींव भी हम रख सकते हैं।
वापस आते हैं जे कृष्णमूर्ति पर। तो जब एनी बेसेंट जी भारतवर्ष में घूम घूम कर रहस्यदर्शियों से मुलाकात कर रही थीं और यहाँ पर अपने <clears throat> free masonry और थियोसॉफिकल सोसाइटी के कार्य से संबंधित रहस्यों की पड़ताल कर रही थी, कुछ तंत्र मंत्र और कर्मकांडों की खोज कर रही थी, उसी दौरान साउथ इंडिया के मद्रास के एक छोटे से गांव में इन्हें पाँच साल का एक अद्भुत सुंदर ब्राह्मण बालक दिखाई देता है। उसकी बड़ी बड़ी आंखें, तीखे नाक नक्श और भोली सूरत से एनी बेसेंट तुरंत प्रभावित हो जाती हैं और मद्रास के उस छोटे से गांव से जे कृष्णमूर्ति सीधे यूरोप पहुंच जाते हैं। असल में जे कृष्णमूर्ति को देखते ही एनी बेसेंट की भारत संबंधी वह एक खोज पूरी हो जाती है जिसकी आधारशिला रा-, स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी ने इनके अंदर रोप दी थी। जैसा कि पहले मैंने बताया, वो बात थी भारतवर्ष को एक आध्यात्मिक गुरु के माध्यम से स्वतंत्रता दिलाना, और ये खोज उन्होंने कृष्णमूर्ति को देखते ही समझ ली थी। और उसके बाद शुरू होती है जे कृष्णमूर्ति की पाश्चात्य शैली में भारतीय आध्यात्मिक ग्रूमिंग। ये बात भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। असल में J Krishnamurti ji theosophical society और खासकर एनी बेसेंट का एक प्रयोग के जैसे थे वो शुरुआती दौर में, लेकिन इससे जे कृष्णमूर्ति को कम करके नहीं आंका जा सकता क्योंकि वे एक चेतना संपन्न व्यक्ति थे और यूरोप के एलिट क्लास में जो उनकी पूछ और पहुंच थी वो शायद ही अपने जीते जी किसी अन्य भारतीय दार्शनिक की रही हो। तो यूरोप में कृष्णमूर्ति की जो अंग्रेजियत माध्यम से भारतीय दर्शन और अध्यात्म की जो ग्रूमिंग शुरू हो रही थी वो धीरे-धीरे आगे बढ़ती है और एनी बेसेंट ने जे कृष्णमूर्ति को वयस्क होते ही संत घोषित करने के लिए एक पुस्तक प्रकाशित करवाई जिसका शीर्षक था at the feet of the masters. इस पुस्तक के माध्यम से एनी बेसेंट यह सिद्ध करना चाहती थी कि जे कृष्णमूर्ति इक्कीस, बीस इक्कीस साल की अवस्था में एक एनलाइटेंड गुरु हैं जो भारत से आए हैं और विदेशों में खासकर यूरोप, इंग्लैंड के एलिट तबकों में उनको वो इस माध्यम से स्थापित करने का प्रयास कर रही थी। एनी बेसेंट ये सोच रही थी कि वो भारत के अलौकिक ज्ञान, अध्यात्म और दर्शन का लोहा एक अत्यंत सुंदर, सोफिस्टिकेटेड और यूरोपियन कल्चर में पले बढ़े कृष्णमूर्ति के माध्यम से यूरोप, इंग्लैंड के बुद्धिजीवी वर्ग में भारत के प्रति एक सॉफ्ट कॉर्नर बनाकर भारत को स्वतंत्रता दिलाने में मदद कर सकती हैं। इसी प्रक्रिया के तहत उन्होंने at the feet of the masters की रचना की थी, जो असल में खुद एनी बेसेंट ने स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी के लिए लिखी थी, लेकिन अपनी उच्च महत्वाकांक्षा के चलते ही उन्होंने जे कृष्णमूर्ति के नाम से यह पुस्तक छपवाई थी।
इस सत्य पर प्रकाश अभी तक किसी ने नहीं डाला है। ये ऐसा पहला वीडियो में आप ये बात सुन रहे हैं जो इतिहास में दवाई छुपाई गई है। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। एनी बेसेंट ने एक संस्था बनाई थी द गोल्डन स्टार, उसके काफ़ी बाद इसके प्रमुख उन्होंने इसका प्रमुख उन्होंने जे कृष्णमूर्ति जी को बनाया। यही वह संस्था थी जिसको पहले यूरोप इंग्लैंड के सत्ता शीर्ष के बीच लोगों के बीच कार्य करके उनके बीच पैठ बनाकर फिर भारत में इसी संस्था के द्वारा स्वतंत्रता की रूपरेखा तय कर, करनी थी। लेकिन जैसा मैंने कहा कि जैसा हम सोचते हैं बहुत बार वैसा होता ही नहीं। असल में इस इस संस्था द गोल्डन स्टार स्टार के पीछे स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी की शक्तियां कार्य कर रही थीं, उनका आशीर्वाद कार्य कर रहा था। इसलिए एनी बेसेंट थियोसॉफिकल सोसाइटी से विद्रोह करके भी इसे बना सकी, वरना थियोसॉफिकल सोसाइटी, इल्यूमिनेटी और फ्री मेसनरी के आगे यह संभव ही नहीं था। लेकिन फिर भी इन तीनों संस्थाओं के गहरे दबाव में एनी बेसेंट आ गईं और वो कार्य करने लगी और उन्हें यह सम, यह समाज यह समझाने में भी सफल रही कि भारत की स्वतंत्रता के बाद यह संस्था मतलब गोल्डन स्टार भी आपके लिए ही किसी न किसी परोक्ष अपरोक्ष तरीके से कार्य करेगी। इस प्रकार एनी बेसेंट एक सीक्रेट डबल एजेंट के जैसे कार्य करने में या उस रूप में आ गई। उनके इस समझौतावादी कदम से क्या हुआ कि स्वामी रामकृष्ण की शक्ति उनके लिए निष्क्रिय हो गई और न सिर्फ निष्क्रिय हुई बल्कि विरोध में खड़ी हो गई। अब ये समझते हैं कि कैसे हुआ, सुनिए। जब एनी बेसेंट ने द गोल्डन स्टार संस्था बनाई थी तो स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी की आध्यात्मिक शक्ति उसमें समाहित थी। फलस्वरूप ये संस्था जे कृष्णमूर्ति के नेतृत्व में यूरोप के एक बड़े तबके को अपने प्रभाव में ले चुकी थी तब तक। लेकिन जैसे ही एनी बेसेंट ने दबाव में आकर उन तीनों गुप्त संस्थाओं से संधि की, वैसे ही स्वामी रामकृष्ण परमहंस की वो आध्यात्मिक आत्मिक दैवीय शक्ति का पात इस संस्था के प्रमुख अर्थात जे कृष्णमूर्ति पर हो गया। इस अलौकिक शक्तिपात के प्रभाव से j krishnamurti के प्रज्ञा चक्षु खुल गए, मतलब उनमें सच्चे संत के गुण स्वतः ही प्रस्फुटित हो गए, क्योंकि वो ही एकमात्र इस आध्यात्मिक रास्ते पर बहुत वर्षों से चलते हुए चले आ रहे थे। तो ये स्वाभाविक ही था कि ये एनर्जी उन्हें ही टच करेगी।
ऐसा होते ही जे कृष्णमूर्ति ने तुरंत ही द गोल्डन स्टार के सभी अनु, अनुयायियों की एक बड़ी बैठक बुलाई। उस समय एक बड़ी बैठक बुलाई थी, बड़ा हंगामा हुआ था। अंदर ही अंदर यह बात भी गूंजने लगी कि अब कृष्णमूर्ति जी शायद भारत की ओर रुख करेंगे, लेकिन होनी को कुछ और ही मंजूर था और उस बैठक को एक जागृत आत्मा अर्थात जे कृष्णमूर्ति ने संबोधित करना शुरू किया। उन्होंने कहा <clears throat> उन्होंने कहा, विश्व की कोई भी संस्था, व्यक्ति अथवा पुस्तक किसी भी मनुष्य को सत्य तक नहीं पहुंचा सकती। मानव को स्वयं ही उस सत्य की खोज करनी पड़ती है। इसलिए आज मैं इस द गोल्डन स्टार ना, द गोल्डन स्टार नामक संस्था को मैं भंग कर रहा हूँ। आप सब लोग आज से सत्य की इस खोज में अपने अपने तरीके से स्वतंत्र हैं। और ये बात कहते हुए उन्होंने गोल्डन स्टार को भंग कर दिया था। इस प्रकार इस संस्था को भंग करते समय उन्होंने जो बात कही वो वो गौतम बुद्ध ने जो हजारों साल पहले बात कही थी, अर्थात अपदीपो भव, अपने दिए स्वयं बनो या अपने अंदर के प्रकाश को जानो, क्योंकि वही सत्य है। इस प्रकार ओशो के शब्दों में कहें तो जे कृष्णमूर्ति यह बात और कार्य करके मैत्रेय बुद्धा के अवतार को प्राप्त हुए। और उसके बाद जे कृष्णमूर्ति ने जो भी प्रवचन दिए वो सभी भारतीय दर्शन के एक पहलू में, एक पहलू में इसलिए कह रहा हूँ, अहिंसा और शांति के प्रमुख संदेश जो गौतम बुद्ध ने दिए थे उसको, उस पहलू को लेकर वो उनके सारे प्रवचन एक मील का पत्थर हैं, आज भी हैं वो। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उसके बाद के उनके वक्तव्य में एक गहरी प्रज्ञा से वो बोलते थे। उनके उनके वक्तव्यों ने, उनकी बातों ने यूरोप के तत्कालीन दार्शनिकों, विचारकों के साथ-साथ वैज्ञानिकों और राजनेताओं पर भी एक अमिट छाप छोड़ी थी। इस प्रकार हम देखते हैं कि कृष्णमूर्ति का जो जीवन और जिस काम के लिए थियोसॉफिकल सोसाइटी उनको लेके गई, एनी बेसेंट उनको लेके गई और ग्रूमिंग किया, एक, एक उनको सोफिस्टिकेटेड तरीके से वो पेश करना चाहती थी, क्योंकि यहाँ के साधु संतों को वहाँ ले जाती तो उनको वो चीज़ नहीं समझ में आ रही थी। प्लस एनी बेसेंट के कुछ गुप्त कार्य भी थे और दूसरी संस्थाओं के, उससे भी, लेकिन उन स्वामी रामकृष्ण परमहंस का जो असर उनके ऊपर पड़ा वो पूरी चीज़ों को बदल दिया। अब अगले में मैं जो दूसरे विचारक हैं रजनीश अर्थात ओशो जी, उनके बारे में अपने विचार स्पष्ट करूंगा। जय श्री सीताराम।